नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं NMF news, आपके साथ मैं हूं नम्रता चौधरी। T Raja, जिसको आप टाइगर राजा भी कहकर पुकारते हैं, धाकड़ विधायक हैं बीजेपी के गोशा महल से, और जितनी उनकी फैन फॉलोइंग है आप जानते ही हैं, अक्सर चर्चा का विषय बनते हैं क्योंकि बेबाक तरीके से अपनी राय रखते हैं। कहा तो ये तक जाता है कि जब T Raja अपने गढ़ में हुंकार भरते हैं तो Owaisi भाई भी कांप जाते हैं। उनके हर एक बयान पर विरोधियों की नजर होती है क्योंकि T Raja कब किसको क्या बात बोल दें, विरोधी इसका आभास भी नहीं लगा पाते। डंके की चोट पर हिंदुत्व का एजेंडा बुलंद करते हैं, डंके की चोट पर अपनी विचारधारा को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन क्या हो अगर T Raja को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ की याद आ जाए और वो सोशल मीडिया पर लिख दें कि आपकी मदद चाहिए। जी हां, ऐसा हुआ है। लेकिन इससे पहले कि आप खबर में आगे बढ़ें और इस खबर को एग्जैक्टली ऐसे ही समझ जाएं जैसे कि मैं आपको बता रही हूं, तो थोड़ा सा जल्दबाजी होगी क्योंकि T Raja के ओरिजिनल अकाउंट से ये मदद नहीं मांगी गई है। T Raja के पैरोडी अकाउंट से ये मदद Yogi आदित्यनाथ से मांगी गई है। और क्या कुछ लिखा गया है ये मैं आपको बताती हूं। दरअसल T Raja सिंह सटायर या फिर टाइगर राजा सिंह सटायर भी आप कह सकते हैं, इस अकाउंट से लिखा गया है, हेलो यूपी पुलिस, रोशनी नाम की लड़की बनारस की रहने वाली है जिसके द्वारा लगातार देश के प्रधानमंत्री के लिए अशब्द यूज किया जा रहा है, कृपया कठोर कार्रवाई करने की कृपा करें। रोशनी कुशल ये आईडी है। टाइगर राजा सिंह सटायर नाम के यूजर ने, या ये कह लीजिए कि पैरोडी अकाउंट की तरफ से एक लड़की के लिए लिखा गया है कि ये लगातार नरेंद्र मोदी के लिए अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रही है। और इसी के साथ एक पोस्ट शेयर किया गया है जो बेहद विवादित है। स्क्रीन पर आपको डायरेक्ट दिखाना हम लोगों के लिए मुमकिन नहीं, लेकिन इसमें पूरी तरीके से विवादित तस्वीर दिखाई गई है नरेंद्र मोदी, अमित शाह और शायद भारत माता को लेकर, और इसीलिए कंट्रोवर्सी हो रही है। रोशनी के पेज पर अगर आप जाएंगे तो आपको विवादित पोस्ट तो पीछे मिलेंगे, लेकिन उससे पहले एक कंट्रोवर्सी उनके नाम पर चल रही है वो मिलेगी, जिसमें वो एक शख्स पर आरोप लगा रही है कि उसने रोशनी को बलात्कार करने की धमकी दी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। रोशनी का बयान जो 5 मिनट का है वो जरा आप पहले सुन लीजिए। रोशनी इसमें पूरा मामला बता रही है। रोशनी को इस बयान के बाद आप समझ जाएंगे कि वो कौन है, और उसके बावजूद रोशनी की आईडी शेयर करते हुए टाइगर राजा सिंह सटायर नाम से जिस तरीके से Yogi आदित्यनाथ से मदद मांगी गई है उसको लेकर आप क्या राय रखते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। और एक बात फिर जाते जाते आपको याद दिला दूं कि टाइगर राजा सिंह के ओरिजिनल अकाउंट से ये मदद नहीं मांगी गई है, कुछ लोग सोशल मीडिया पर इसे ऐसे ही प्रमोट कर रहे हैं। खबर का फैक्ट चेक आप इसे समझ सकते हैं कि T Raja ने एक्चुअल तौर पर मदद नहीं मांगी है, लेकिन हाँ, उनके सटायर पेज से मदद मांगी गई है। फिलहाल आप इस खबर को लेकर क्या राय रखते हैं जरूर बताएं अपनी राय, और जाते जाते सुनिए रोशनी को।
पिछले 4 साल से सेफ्रॉन राजेश सिंह नाम का व्यक्ति मेरे नाम को बदनाम करने के लिए अभद्र टिप्पणियां कर रहा था अपने फेसबुक पेज पे, जिस पे उसके 5000 फ्रेंड्स हैं। लगातार शॉर्ट फॉर्म में रोकुजा लिख लिख के मेरे बारे में, मेरे पति के बारे में, मेरे पिताजी के बारे में, मेरे घर वालों के बारे में अभद्र टिप्पणियां कर रहा था। लेकिन पिछले 2 दिन पहले उसने मेरा नाम पूरा लिख के रोशनी कुशल जायसवाल को प्रेग्नेंट करना पड़ेगा, उसके साथ बलात्कार करना पड़ेगा, तब जाके उसका मुंह बंद होगा। मेरा मुंह बंद करने के लिए उसने मुझे प्रेग्नेंट करने की धमकी दी, जिसके खिलाफ मैंने डीएम और कमिश्नर सर के खिलाफ इसके ऑफिस में एप्लीकेशन लिखा और आज अपने बहनों के साथ, अपनी चाची मामी के साथ, अपने भाइयों के साथ उसके घर पे पहुंच के उसकी माँ, उसकी बेटी जो कि 16 साल की बेटी है, उसको बताने पहुंची कि उसका बाप, उसका पति किस तरह से दूसरी महिलाओं के साथ बलात्कार करने की धमकी दे रहा है। मैं अकेले घर से बाहर निकलती हूँ अपने बेटे को स्कूल छोड़ने के लिए, उसे ट्यूशन छोड़ने के लिए। मुझे अकेला पाकर वो कभी भी मेरा बलात्कार कर सकता है। मेरा बलात्कार होने के बाद, जैसे आरजीकर मेडिकल कॉलेज की महिला के साथ बलात्कार होने के बाद लोग उसके सपोर्ट में मोमबत्ती लेकर बाहर निकल रहे थे सपोर्ट के लिए, मैं नहीं चाहती कि मेरा बलात्कार या किसी भी महिला या किसी भी बेटी का बलात्कार होने के बाद लोग फिर से आरजीकर मेडिकल कॉलेज की तरह, निर्भया कांड की तरह मोमबत्ती लेके निकलें। अगर बलात्कारी ऐसा है, सैफरॉन राजेश सिंह जैसा है, और उसका घर मुझे पता है जो मेरे ही शहर बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी में रहता है, तो मुझे उसके घर पे जाके उसकी बीवी, उसकी बेटी, उसकी माँ को ज़रूर बताना चाहिए कि वो क्या है। तो मैं उसके घर गई और उसके घर पे उसकी माँ, बहन, बेटी को जब मैं बताने लगी तो उन लोगों ने अपने घर के बाहर कुर्सियाँ फेंकी, हम लोगों के साथ हाथापाई करने की कोशिश की, जिसके खिलाफ अभी हम लोग थाना लालपुर पांडेपुर पे आके मुकदमा दर्ज करवा रहे हैं। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अगर कोई भी इंसान आपको इस तरह से बलात्कार करने की धमकी दे रहा है और अगर आपको पता है कि उसका नाम और उसका पता क्या है, चुप मत बैठिए। मैं हर उस महिला के सपोर्ट में आज आवाज़ उठा रही हूँ जो इन जैसे बलात्कारियों के चपेट में आ जाती हैं।
ये कितने महीने से चल रहा है? ये
पिछले 4 साल से शॉर्ट फॉर्म में रोकुजा लिख लिख के मेरा नाम खराब कर रहे थे और मेरे घर वालों के खिलाफ अभद्र टिप्पणियाँ, मुझे कभी भी कुछ भी बोल देना कि मैं अपने घर से पैसा लेके दुबई भागी हूँ या मैं ऐसी हूँ, मैं वैसी हूँ, कुछ भी कुछ लिख रहे थे, शॉर्ट फॉर्म में रोकुजा लिख रहे थे। मैंने कहा कि कुत्ता है भौंक रहा है। ये कम से कम 250 पन्ने का फोटो स्टेट है जिसमें सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो को सही में फॉलो करती रोशनी कुशल जायसवाल, ये सैफरॉन राजेश सिंह की आईडी है। फिर इसमें लिखा है कि आखिर माल हो हमार तहु के दिलवा देव, अब बात खत्म करा। फिर से फिर से प्रेग्नेंट करे के होई तब जाके रोशनी कुशल जायसवाल के पता चली।
इस पे भैया माल बनाओ तुम।
आप एक कांग्रेस के नेता भी हैं, क्या कहेंगे जिस तरीके से Yogi सरकार लगातार बुलडोजर की बात करती है?
Yogi सरकार बुलडोजर चलवाती है, इन जैसे घर पे कब बुलडोजर चलेगा? और सैफरॉन राजेश सिंह नहीं, इसका नाम होगा आज से बलात्कारी राजेश सिंह। इसके घर में, इसके मोहल्ले में ये सारे फोटो स्टेट मैंने हर घर में बांट के आए हैं कि आपके मोहल्ले में रहता है ये बलात्कारी सैफरॉन राजेश सिंह, जो दूसरे की, मैं भी किसी की माँ हूँ, मेरा 9 साल का बेटा है, मैं भी किसी की बीवी हूँ, मेरे पति का खून खोलेगा कि नहीं जब उसकी बीवी को इस तरह से बलात्कार करने की धमकी आएगी।
क्या राजेश आपको लगता है कि किसी राजनीतिक पार्टी से बिलोंग करते हैं?
4 साल से चला रहा है।
आरएसएस का है, अपने आप को आरएसएस का बोल रहे हैं, और क्या है क्या नहीं है मैं उनको ना जानती हूँ ना मुझे उनको जानना है। बस ऐसे बलात्कारियों से अपनी माँ बहन बेटियों को बचाएं।
ऐसे भी बेचू भी ऐसे लोग थे
बीएचयू में भी भाजपा के लोग 3 लोग गिरफ्तार हुए थे। हर जहां पे बलात्कार की बात होती है वहां भाजपा और आरएसएस के लोग ही शामिल होते हैं। मैं इसमें अभी कोई पॉलिटिकल बात नहीं करना चाहती हूँ। मैं एक महिला हूँ, मैं हर महिला के लिए आवाज़ उठा रही हूँ और ऐसे बलात्कारियों से बचें वो। ये जो लिख सकता है, इनके दोस्त अभी बाहर आके कह रहा है कि उसने बलात्कार अभी किया नहीं है, उसने लिखा है सिर्फ।
भैया का नाम क्या था जो बोल रहे थे ऐसा कोई बोल रहे थे,
तो ऐसे दोस्तों को मैं कहना चाहूंगी कि वो दोस्त कह रहे हैं कि अभी वो उसने किया नहीं है बलात्कार, आप उसको बलात्कारी मत बोलिए, उसने सिर्फ लिखा है।
लिखा है किया नहीं है अभी उनके परिवार में होगा तब पता लगेगा।
तो जो लिख सकता है 5000 लोगों के बीच में मेरे लिए, वो करने में चूकेगा क्या? मुझे अकेला पाके कहीं पे भी, मैं हर वक्त अपने बॉडीगार्ड लेके नहीं घूमती हूँ, हर वक्त मैं अपनी चाची मामी के साथ नहीं घूमती हूँ, मुझे अकेले निकलना पड़ता है अपने बेटे को स्कूल छोड़ने के लिए। मैं उस समय 4 बॉडीगार्ड लेके नहीं निकलती हूँ, तो मेरे साथ कल कुछ हो जाएगा तो ऐसे बलात्कारी राजेश सिंह के खिलाफ उसके दोस्त आएंगे सपोर्ट करने के लिए, ऐसे सपोर्टर। उनकी बीवी भी कह रही है लिख दिए तो क्या हो गया। अरे
तो 4 साल से चल रहा था। इससे पहले आप अधिकारी पास गई थी शिकायत करने के लिए?
अरे ऐसे कुत्ते बहुत आते हैं, मेरे मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं जो भौंकते हैं शॉर्ट फॉर्म लिख के, लेकिन जब सामने मेरा पूरा नाम लिख के बलात्कार करने की जब धमकी थी, इसके पहले 2 साल पहले भी मुझे जान से मारने की धमकी आई थी, मैंने कंप्लेन की थी, मुझे इंसाफ मिला था। तो आज एक बार फिर से बलात्कार करने की धमकी आई है। मैं कभी भी अकेले पाके मैं किसी ऐसे बलात्कारी का शिकार ना हो जाऊँ, इसलिए मैंने थाना की कार्रवाई करना ज़्यादा सही।
आपने तहरीर दे दिया है, क्या बोले लोगों ने?
उन्होंने बोला है कि साइबर क्राइम है ये, साइबर पे उन्होंने लिखा है और आगे कार्रवाई होगी। मैं Yogi मोदी जी से निवेदन करना चाहती हूँ कि ऐसे बलात्कारी राजेश सिंह के घर के ऊपर बुलडोज़र कब चलेगा।
और महिलाओं से क्या करना चाहेंगे जो महिलाएं दब जाती हैं?
जो भी महिलाएं ऐसे लोगों से डर जाती हैं या छोड़ देती हैं, मैं उन सब से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर ऐसे लोगों को छोड़ते हुए आएंगे तो कभी आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी बीवी कोई भी हो सकती है। तो इन जैसे लोगों को बिल्कुल नहीं छोड़ना है, इनके खिलाफ आवाज़ उठानी है और महिला सशक्तिकरण की मिसाल पैदा करनी है।